नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हिंदी पौराणिक कथाएं पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, 14 अक्टूबर 2023 को लगने वाले वर्ष के अंतिम सूर्य ग्रहण के दिन कर देना एक रुपए के सिक्के का यह माह उपाय जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगा आपको मुक्ति। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न सिर्फ आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप बन जाओगे करोड़पति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों, 14 अक्टूबर 2023 को वर्ष का अंतिम और माह सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। ज्योतिष वैदिक पढ़ाई के अनुसार यह कोई मामूली सूर्य ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक माह सूर्य ग्रहण होगा। इसीलिए न सिर्फ पूरी दुनिया के ज्योतिष बल्कि वैज्ञानिक भी इस सूर्य ग्रहण का बेसब्री से इंतजार में हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस बार का जो माह सूर्य ग्रहण होगा वो आश्विन अमावस्या की रात्रि को लगेगा। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने दोस्तों, इस बार का माह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, क्योंकि इसका समय भारत में रात्रि को आठ बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होगा और रात्रि को दो बजकर पच्चीस मिनट पर समाप्त होगा। यानी कि इस बार जो सूर्य ग्रहण का समय शुरू होगा वह 14 अक्टूबर 2023 की आश्विन अमावस्या की मुहूर्त पर शुरू होगा और आश्विन अमावस्या की मुहूर्त पर ही समाप्त हो जाएगा। यदि आप आश्विन अमावस्या के बारे में नहीं जानते हो तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, यह वही अमावस्या होती जिस दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है, उल्लू को वाहन के रूप में लेकर के पूरी धरती का भ्रमण करती है। और इस दौरान यदि आप हमारे वीडियो में बताए हुए एक रुपए के सिक्के का वह गुप्त उपाय सही मार्ग पर विधि विधान से कर लेते हैं, जिसके बारे में हमारे वेद पुराणों में लिखा हुआ है, तो न सिर्फ आपको जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कास्ट दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपके जीवन में आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानियों से हमेशा के लिए आपको छुटकारा मिल जाएगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। जो सूर्य ग्रहण होता है वह एक अशुभ घटना होती है, इसीलिए हमारे प्राचीन ग्रंथों में साफ साफ हजारों वर्ष पहले ही लिख दिया गया था कि जब भी सूर्य ग्रहण लगता है उस दौरान न घर पर खाना बनाना चाहिए और न घर पर खाना खाना चाहिए। जितनी देर भी सूर्य ग्रहण रहता है उतनी देर घर के लोगों को घर के अंदर रहना चाहिए। परंतु क्योंकि इस बार सूर्य ग्रहण का समय भारत में रात्रि में शुरू होगा, रात्रि में समाप्त होगा, तो ऐसा अद्भुत समय पूरा 400 वर्षों पश्चात आया है। यानी कहने का मतलब यह है दोस्तों, 400 वर्षों पश्चात एक ऐसा अद्भुत संयोग बन रहा है कि सूर्य ग्रहण का समय अश्विनी अमावस्या साथ शुरू होगा और अश्विनी अमावस्या के साथ समाप्त होगा, और यह बहुत सुनहरा मौका होगा आप लोगों के पास, जिस दौरान कोई भी उपाय, उस उपाय का आपको पलट करके करोड़ गुना लाभ मिलेगा। और यदि आपने तंत्र शास्त्र के अनुसार एक रुपए के सिक्के वाला वो प्राचीन काल के समय का महा उपाय कर लिया जो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न सिर्फ आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, बल्कि मान के चलिए माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहेगी। कभी भी आपके घर पर धन की कमी नहीं होगी। अब आप बार बार यह सोच रहे होंगे एक रुपए के का उपाय करके कैसे आपको माता लक्ष्मी जी मिल सकता है, तो आपकी जान कार्य के लिए बता दें, आपने ध्यान दिया होगा कि आपके घर पर कोई भी मांगलिक कार्य की शुरुआत होती है, आपके घर पर कोई भी पूजा पाठ रखी जाती है, तो हर पूजा पाठ में हर मांगलिक कार्य की शुरुआत में एक रुपए के सिक्के का प्रयोग जरूर किया जाता है, क्योंकि हमारे प्राचीन ग्रंथों में साफ साफ लिखा हुआ है कि माता लक्ष्मी जी की पूजा में यदि एक रुपए के सिक्के का प्रयोग न किया जाए तो वो पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। यही मुख्य कारण है कि पुरातन काल के समय से यह मान्यता चली आ रही है, जब भी किसी भी पूजा को शुरू किया जाए तो मुद्रा का पहले सिक्के का प्रयोग जरूर किया जाए ताकि वो तुरंत की तुरंत सिद्ध हो जाए। और माता लक्ष्मी जी हो गई, भगवान विष्णु जी हो गए, यदि इनकी पूजा में एक रुपए के सिक्के का प्रयोग किया जाए तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। और दोस्तों बता दें, सूर्य ग्रहण और आश्विन अमावस्या मतलब 14 अक्टूबर 2023 के दिन बावन तरीके के शुभ योग बन रहे हैं। और इस दौरान आप कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का पालन करके आपको करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। दोस्तों एक बात को समझ लीजिए, इस दुनिया में जितने भी अमीर लोग होते हैं वह ऐसे ही अमीर नहीं बन जाते हैं। सूर्य ग्रहण हो गया, चंद्र ग्रहण हो गया, एकादशी हो गया, अमावस्या हो गया, इस दिन ये लोग जरूर कुछ ऐसे उपाय करते हैं जिसका लाभ पूरे जीवन काल मिलता रहता है। और दोस्तों 400 वर्षों पश्चात एक है ऐसा अद्भुत संयोग बन रहा है कि सूर्य ग्रहण का समय आश्विन अमावस्या के साथ मिलकर के शुरू होगा और आश्विन अमावस्या के साथ मिलकर के समाप्त होगा। और इस दौरान बस आप दो चार मिनट का समय निकालकर एक रुपए के सिक्के का वो माह उपाय करना है जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। न सिर्फ आपको अपने जीवन के हर तरह की परेशानी, कास्ट दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के पश्चात आपके जीवन में माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक दी गए। और यदि आपकी माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करे, बहुत ही आगे जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स।
में जाकर के लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जाए। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो 14 अक्टूबर 2023 सूर्य ग्रहण के दिन करके आप कोई भी लाभ पा सकते हैं, वो आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। परंतु आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है राहु केतु के दुष्प्रभाव मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों, यदि आपका राहु केतु बिगड़ गया तो मान के चलिए आप अपने जीवन में कितनी भी मेहनत कर लीजिए, कितना भी परिश्रम कर लीजिए, आप अपने जीवन में कभी भी उन्नति नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जिस व्यक्ति के भी राहु केतु बिगड़ जाता है उस व्यक्ति का दुर्भाग्य उसके पीछे पड़ जाता है। और यदि आप चाहते हैं कि पूरे वर्ष आपका राहु केतु आपका साथ दे, आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके भाग्य में चमक आ जाए, तो आपको 14 अक्टूबर 2023 के दिन एक रुपए के सिक्के का वो महान करना है जो आपको हम बताना रहे। और यह बहुत ही आसान सा उपाय कैसे करना है, बस इस चीज को आप लोग समझ नीचे देखिए आपको क्या करना है। 14 अक्टूबर 2023 के दिन सूर्यास्त के पश्चात आपको ये उपाय करना है। 14 अक्टूबर 2023 के दिन सूर्यास्त के पश्चात कभी भी नहा लीजिएगा, धो लीजिए। आपको एक साधारण सा लाल कपड़ा लेना है, एक लाल कपड़ा ले लीजिए, इक्यावन काली मिर्च लीजिए, इक्यावन लौंग ले लीजिए और एक रुपए का सिक्का ले लीजिए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोगों को एक लाल कपड़ा लेना है, इक्यावन काली मिर्च, इक्यावन लौंग और एक रुपए का सिक्का लेना है। अब आपके घर पर जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र है वहां पर इस चीज को रखना है। अब आपको माता लक्ष्मी जी के सामने घी का दीपक जला देना है। अब इस लाल कपड़े की पोटली बना लीजिए। अब 15 अक्टूबर की सुबह उठी है, नहीं धोइए और किसी भी मंदिर ले जाकर के इसका दान कर दीजिए। ये पोटली का दान कर दीजिए जिसमें काली मिर्च आपने लौंग और एक रुपए का सिक्का रखा है। यह उपाय यदि आपने कर लिए तो आपके ऊपर ऐसा कोई दुष्प्रभाव था जिसकी वजह से आपका राहु केतु बिगड़ा हुआ था, वह दुष्प्रभाव यह पोटली अपने साथ ले जाएगी और आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। आपके भाग्य में चमक आ जाएगी। यह तंत्र शास्त्र के अध्याय नंबर अड़सठ से हमने आपको उपाय बताया है, तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है धन प्राप्ति का माहौल बनाएं। यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी न हो, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से तिजोरी हमेशा धन से भरी रहे, नोट की गड्डी हमेशा आपके पर्स में भरी रहे, तो यह माह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने वाले हैं। और ये उपाय हम आपको ज्योतिष शास्त्र के अध्याय नंबर 112 से बताने आ रहे हैं। और ये उपाय जैसे ही आप करेंगे माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। बहुत ही आसान सा उपाय आपको क्या करना है, 14 अक्टूबर 2023 को आपको सूर्यास्त के पश्चात ये उपाय करना है। जैसे सूर्यास्त हो जाए आपको एक पीतल की कटोरी लेनी होगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, स्टील की कटोरी आप नहीं लेता, सिर्फ पीतल की कटोरी आपको लेनी होगी। गंगाजल मार्केट में 20 से 25 रुपए का आसानी से मिल जाता है, खरीद करके लिए आइए और एक रुपए का ऐसा सिक्का लीजिए जो कथा पीटा न हो। अब आपको इसी कटोरी में यह पूरा गंगाजल भर देना है। गंगा जल भरने के पश्चात उसमें डाल देना है रुपए का सिक्का। आप किसी कटोरी को ले जा करके अपनी छत पर ऐसी जगह पर रख दीजिए जहां पर चंद्रमा की थोड़ी सी रोशनी आती हो। बस इतना उपाय आपको 14 अक्टूबर के दिन करना है, आठ बजकर पैंतीस मिनट से पहले। अब आपने ये उपाय कर लिया। आप 15 अक्टूबर की सुबह उठी उठिए, नहाए धोए, उस कटोरी को उठा करके लाइए। उसमें जो आपने एक रुपए का सिक्का रखा है उसको अच्छे से धो लीजिए और किसी भी लाल कपड़े में या लाल पेपर में लपेट करके अपनी अलमारी में रुपया सोना चांदी आप रखते हैं वहां पर इस सिक्के को रख दीजिए। यदि आपने इतना उपाय कर लिया जैसा हमने आपको बताया है तो यह एक रुपए का सिक्का आपके जीवन में एक चुंबक बन जाएगा जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगा। माता लक्ष्मी जी का ये वो वरदान बन जाएगा सिक्का, जिसके पश्चात आपके जीवन में आपको धन की कमी नहीं हो सकती है। आपके घर पर धन की वर्षा यह करवा देगा सिक्का, तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। तीसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है बंद पड़े व्यापार को चलाने का माहौल उपाय। दोस्तों, मान लीजिए पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार पड़ गया है। आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं। आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका व्यापार चल जाए, तो आपको क्या करना है, 14 अक्टूबर 2023 के दिन आपको 6 बंडल खरीद करके लाने हैं मौली धागे वाले, और वह होने चाहिए लाल रंग के। आप मौली के बंडल ले आए, एक रुपए का सिक्का ले लीजिए। आप सूर्यास्त के पश्चात मतलब साढ़े पाँच बजे के पश्चात 14 अक्टूबर को इसी मौली धागे के बंडल को अपने घर के पूजा घर पर रख दीजिए। इसके ऊपर एक रुपए का सिक्का रख दीजिए। माता लक्ष्मी जी के कला क्षेत्र के सामने एक घी का दीपक जला दीजिए। अगले दिन 15 अक्टूबर को नहाने धोने के पश्चात इसी मौली धागे के मंडल को किसी भी घर के पास वाले पर ले जाकर की पुजारी को दान कर दीजिए। इतना उपाय कर लीजिए और मान के चलिए आपका बंद पड़ा हुआ अखबार चल पड़ेगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके व्यापार में चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चला आएगा। अब जो उपाय हम आपको है मनोकामना पूर्ति का माहौल होता है।
यदि आप चाहते हैं कि आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो यह महा उपाय कीजिए जो आपको बताना है, और एक दिन के उपाय से ही आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। आपको ये उपाय करने के लिए चाहिए आधा किलो गुड़, आधा किलो गोद ले लीजिए, एक रुपए का सिक्का लीजिए, एक लाल कपड़ा ले लीजिए। आधा किलो गुड़ आप 14 अक्टूबर को खरीद लाएगा और लाल कपड़े में रख करके इसके ऊपर एक रुपए का सिक्का दीजिएगा कर। अब आपको दोस्तों अक्टूबर की सुबह उठना है, नहाए ना है धोना है और इसी गुण का दान किसी भी हनुमान मंदिर में कर देना है, क्योंकि दोस्तों हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जो किसी भी व्यक्ति को यदि आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति की मनोकामना जरूर पूरी हो जाती है। तो ये उपाय यदि आपने कर लिया तो मान के चलिए आपकी कैसी भी मानो काम हो वह हनुमान जी के आशीर्वाद से पूरी हो जाएगी। आपकी कोई भी इच्छा होगी वह एक दिन के उपाय से ही पूरी हो जाएगी। तो ये उपाय करना मत भूलिएगा। इस उपाय के बारे में ज्योतिष शास्त्र के अध्याय नंबर चौवन में लिखा हुआ है। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। तो मिलते हैं किसी नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।